Kamya अब किसके सपोर्ट में उतर आई हैं और क्या बोल रही हैं ये Bigg Boss मेकर्स के बारे में। नमस्कार, मैं हूं लीसा गंगवानी और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि Kamya ने किया है कुछ ट्वीट Bigg Boss के मेकर्स को लेकर और बता रही हैं कि वो सिर्फ उन्हीं को टारगेट करते हैं जो होते हैं स्ट्रॉन्ग कंटेंडर्स। तो हम आपको बता दें कि वो किसके बारे में बात कर रही हैं, तो वो बात कर रही हैं घर में मौजूद strong girl gang Jasmine Bhasin, Rubina Dilaik और कविता कौशिक के बारे में। जी आपने वीकेंड के वार पर देखा होगा कि कैसे हर वीकेंड के वार पर लगती है इन लोगों की झाड़। जी हाँ, रुबीना दिलैक और जैस्मिन तो जैसे मानो सलमान के रेडार पर रहते हों और रहते हों मेकर्स के रेडार पर, और उनको हर बार पड़ती ही है डांट। साथ ही अभिनव भी ले लिए जाते हैं लपेटे में। ऐसे में Kamya पंजाबी आ गई हैं अपने ट्विटर हैंडल पर और वो ये बोलती हुई नजर आ रही हैं कि भाई मेकर्स भी उन्हीं को टारगेट करते हैं जो कि हैं स्ट्रॉन्ग और दे सकते हैं कुछ कंटेंट। अगर आप स्ट्रॉन्ग नहीं हैं और सलमान की बात नॉर्मली सुन लेंगे तो आप थोड़ी ना मेकर्स को दे रहे हैं कोई कंटेंट, ना ही हो रहा है कोई कॉन्ट्रडिक्शन, ना ही मिल रहा है कोई मसाला। तो समझिए मेकर्स की स्ट्रैटेजी कि वो सिर्फ उसी को टारगेट करेंगे जिनसे उन्हें मिलेगा रिएक्शन और साथ ही मिल जाएगा थोड़ा सा टीआरपी बटोरने का मौका। तो भाई Kamya की ये बात तो हमें बहुत सेंसिबल लगी कि ऑब्वियसली ये पूरा शो टीआरपी की अभी भूख से मर रहा है क्योंकि नहीं मिल पा रही उन्हें उतनी टीआरपी जितनी हमेशा मिलती हुई आई है, और इस बार टीआरपी बटोरने के लिए वो जो पॉसिबल हो सकता है वो कर रहे हैं। ऐसे में इन स्ट्रॉन्ग कंटेंडर्स को अगर वो टारगेट करके टीआरपी बटोरने की कोशिश कर रहे हैं, अगर वो ये कोशिश कर रहे हैं कि इन स्ट्रॉन्ग कंटेंडर से कोई ऐसा रिएक्शन निकाल पाए जिससे खींच पाए ऑडियंसेस, तो भाई ये तो हो सकती है उनकी सोची समझी बिल्कुल एक प्रॉपर स्ट्रैटेजी, और Kamya ने काफी अच्छे से कर दिया है इसका खुलासा। तो ऐसे में तो हम यही कहेंगे कि रुबीना, जैस्मिन और कविता आप लोग घर के अंदर डटे रहिए क्योंकि मेकर्स एक तरीके से ले रहे हैं आपकी परीक्षा, क्योंकि उनको बढ़ानी है अपनी टीआरपी। इस पर आपका क्या कहना है पूरे इस Kamya के ट्वीट के बारे में और मेकर्स के इस स्ट्रैटेजी के बारे में लिखकर बता दीजिए मैं कमेंट सेक्शन में। साथ ही हमारा चैनल देखते रहिए क्योंकि ऐसी सारी अपडेट्स हम आप तक पहुंचाते रहेंगे, इसलिए आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा हमारे चैनल को।